गाजियाबाद को दिल्ली से जोडने वाली एलिवेट रोड पर एक बार फिर तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। यहां सड़क हाथसे में दो यूपकों के मोथ हो गई है। दोलों मृतक दिल्ली के रहने वाले थे। एलिवेटेड हाईवे थाना चेत्र इंद्रापुरम एक कलवात की घटना है। एक इटियोस गाड़ी ती जिसमें दो लड़के सबात थे वो अपनी गाड़ी रोगकर एलिवेटेड पे खड़े थे तभी पीछे से एक पिकप गाड़ी में तक्कर वाग दिया। इस तक्कर से दो काफी घायल हुए थे। उनको चोटे लवस्था में हॉस्पिटल एडमिट कर आए गया था वाट उन्हें प्रॉट्डेड डिक्लेयर कर दिया गया। दोनों के शफ को पोस्पाटम के लिए भेज दिया गया है। जो पिकप जिसने किया एक्सिडेंट किया था उसे सीज कर लिया गया है और ड्राइवर को गिरफतार कर लिया गया है।